महाराज, Dhuni Baba प्रणाम। महाराज, आपने हमें बुलाया है?
हाँ भीम, Dhuni Baba हम सब से मिलने आज राजसभा में पधारे हैं। उनके आदेश से ही मैंने सबको यहाँ पर बुलाया है।
कहिए Dhuni Baba, हम आपकी क्या सेवा कर सकते हैं?
हाँ, भीम, महाराज इंद्रवर्मा, ढोलकपुर पर एक बड़ा संकट आने वाला है। आप सबको उसके बारे में बताना चाहता था ताकि हम सब उस संकट का सामना करने के लिए तैयार रहें।
कहिए बाबा, हम उस संकट को टालने की पूरी कोशिश करेंगे।
तो सुनिए, ये तब की बात है जब मैं गुरुकुल में अपने गुरुजी से शिक्षा ले रहा था। मेरे साथ गुरुकुल में 5 और विद्यार्थी थे जो गुरुजी से सिर्फ युद्ध कला सीख रहे थे। उनमें से पहला था शक्तिशाली शूरा, वो में खूंखार था, और जोशीले जुड़वा रोकू और बाकू, जो भाई बहन थे। रोकू बॉक्सिंग में दबंग था और बाकू कराटे में कुशल। और फिर अति बलवान मल्ल बिल्ला, जो मल्ल युद्ध का उस्ताद था, सबसे प्रचंड योद्धा था भुजंग, वो मुए थाई का महारथी था।
गुरुजी, आज आपका उत्तराधिकारी चुनने का दिन है। आपसे सीखी गई युद्ध कला को हमने आज प्रदर्शित किया है। हम आपका निर्णय सुनने के लिए उत्सुक हैं। कौन होगा आपका उत्तराधिकारी?
मेरा उत्तराधिकारी बनने के लिए अभी तुम तैयार नहीं हो।
और
मेरा आदेश है कि तुम सब दुनिया की सैर करो। <laughs>
लेकिन गुरुजी,
अब तुम लोग जाओ। इन सब का मन लालच से भर गया है। मेरा ये तख्ता इनमें से किसी के पास नहीं होना चाहिए, नहीं तो वो दुनिया के लिए बहुत खतरनाक होगा। तुम इसे अपने पास सुरक्षित रखना। समय आने पर कुदरत खुद ही इसे सही योद्धा के पास पहुंचाएगी।
पर गुरुजी आप?
मैं अब तपस्या के लिए जा रहा हूं। अब इसकी जिम्मेदारी तुम्हारी है।
और तब से मैंने गुरुजी का ये तख्ता अपने पास संभाल कर रखा है। पर अब उन लोगों को मेरा पता चल चुका है और इसे हासिल करने के लिए वो ढोलकपुर की ओर आ रहे हैं। अगर उन्हें ये तख्ता मिल गया तो वो दुनिया के लिए खतरनाक होगा, और अगर नहीं मिला तो ढोलकपुर के लिए बड़ा संकट हो सकता है।
Dhuni Baba ये डंडा लेके पहलवानपुर चले जाते, फिर हमें क्या संकट होगा?
अरे भोलू, Dhuni Baba बूढ़े हो चुके हैं, कहीं जा नहीं सकते।
अरे बकवास के बादशाह, चुप रहो।
मैं कहीं भी जाऊं वो अब मेरा पीछा नहीं छोड़ेंगे और उनके रास्ते में आने वाले हर गांव और शहर को तबाह कर देंगे।
बाबा, उन्हें इतना शक्तिशाली तख्ता नहीं मिलना चाहिए।
हाँ बाबा, भीम सही कह रहा है, पर
हमें ढोलकपुर की सुरक्षा के बारे में सोचना ही होगा।
बाबा, ढोलकपुर की पूरी सेना आपकी सेवा में है।
बाबा, हम कुंफू जानते हैं, फिर क्यों अभ्यास कर रहे हैं?
अच्छा, तो दिखाओ, बताओ क्या जानते हो?
शेर का पंजा, या हा। क्रेन का संतुलन, या हा।
अरे वाह, उस्ताद को सब याद है।
शाओलिन में जो सीखा भूले नहीं।
फुर्तीला बंदर। उसके बाद
उस्ताद भूल गए और ढोलू भोलू पिचक गए।
उस्ताद भूल गए और ढोलू भोलू पिचक गए।
<laughs> तुम्हें एक पल भी नहीं मिलेगा बोलने या सोचने के लिए, इसीलिए अभ्यास करो।
Chhota Bheem और पांच अजूबे, chhota bheem और पांच अजूबे, पांच अजूबे martial arts, Muay Thai, karate, kung fu, Wrestling, boxing,
उन 5 योद्धाओं में शूरा कुंगफू में माहिर है। तुम सबका अभ्यास देखने के बाद भीम, तुम शूरा का सामना करोगे, पर उसका सबसे खास और सबसे खतरनाक वार है तूफानी वार।
वो क्या है बाबा?
तैयार हो जाओ। देखा कितनी अनोखी चाल है।
इसका सामना कैसे करें बाबा?
वो देखो भीम, इससे लड़ना अभ्यास करो। भीम, उसे लकड़े का बोटा नहीं, एक योद्धा समझो, सामना करो। बढ़िया भीम, बढ़िया, फिर से करो। इस बोटे से जीत कर दिखाओ। धमाकेदार धमाका। बहुत बढ़िया भीम, बहुत बढ़िया। ऐसे ही लड़ना शूरा के साथ।